नमस्कार, आप सभी देख रहे हैं SwadeshiVIP का यूट्यूब चैनल। पितृगण कौन है, घर के पितृ नाराज होने के लक्षण और उनके उपाय क्या हैं, आखिर ये पितृदोष क्या है, पितृदोष शांति के लिए सरल उपाय क्या है, पितृ या पितृगण कौन है, चलिए आज इस बारे में विस्तृत रूप से जानेंगे। पितृगण हमारे पूर्वज हैं जिनका ऋण हमारे ऊपर है, क्योंकि उन्होंने कोई ना कोई उपकार हमारे जीवन के लिए किया है। मनुष्य लोक से ऊपर पितृलोक है, पितृलोक के ऊपर सूर्यलोक है और इससे भी ऊपर स्वर्गलोक है। आत्मा जब अपने शरीर को त्याग कर सबसे पहले उठती है तो वह पितृलोक में ही जाती है, जहां हमारे पूर्वज उनसे मिलते हैं। अगर उस आत्मा के अच्छे पुण्य हैं तो ये हमारे पूर्वज भी उसको प्रणाम कर अपने को धन्य मानते हैं कि इस अमुक आत्मा ने हमारे कुल में जन्म लेकर हमें धन्य कर दिया। इसके आगे आत्मा अपने पुण्य के आधार पर सूर्यलोक की तरफ जाती है। वहाँ से आगे यदि और अधिक पुण्य है तो आत्मा सूर्यलोक को पार करके स्वर्गलोक की तरफ जाती है। लेकिन करोड़ों में से एक आध आत्मा ही ऐसा कर पाती है जो परमात्मा में सम्मिलित होकर जिसे दोबारा जन्म नहीं लेना पड़ता और सीधे वो मोक्ष को प्राप्त होता है। मनुष्य लोक एवं पितृलोक में बहुत सारी अच्छी आत्माएं पुनः अपनी इच्छा व मोहवश अपने कुल में जन्म लेती हैं। चलिए अब अच्छे से समझते हैं कि पितृदोष क्या होता है। हमारे यही पूर्वज सूक्ष्म व्यापक शरीर से अपने परिवार को जब देखते हैं और महसूस करते हैं कि हमारे परिवार के लोग ना तो हमारे प्रति श्रद्धा रखते हैं, ना ही इन्हें कोई प्यार या स्नेह है और ना ही किसी भी अवसर पर ये हमको याद करते हैं और ना ही अपने ऋण चुकाने का प्रयास करते हैं, तो ये आत्माएं दुखी होकर अपने वंशजों को श्राप दे देती हैं, जिसे पितृदोष कहा जाता है। पितृदोष एक अदृश्य बाधा है। यह बाधा पितरों द्वारा रुष्ट होने के कारण होती है। पितरों के रुष्ट होने के बहुत से कारण हो सकते हैं, जैसे आपके आचरण से, किसी परिजन द्वारा की गई किसी गलती से, श्राद्ध आदि कर्म ना करने से आदि में हुई किसी त्रुटि के कारण भी ये हो सकता है। इसके अलावा मानसिक अवसाद, व्यापार में नुकसान, परिश्रम के अनुसार फल ना मिलना, विवाह या वैवाहिक जीवन में समस्याएं आना, करियर में समस्याएं आना, या संक्षेप में कहें तो जीवन के हर क्षेत्र में व्यक्ति और उसके परिवार को बाधाओं का सामना करना पड़ता है। पितृदोष होने पर अनुकूल ग्रहों की स्थिति, गोचर दशाएं होने पर भी शुभ फल नहीं मिल पाते और कितना भी पूजा पाठ और देवी देवताओं की अर्चना करवा ली जाए उसका फल शुभ नहीं मिल पाता है।
अब समझते हैं पितृदोष कितने प्रकार के होते हैं। पितृदोष दो प्रकार के होते हैं। पितृदोष दो प्रकार से प्रभावित आपको करता है। पहला, अधोगति वाले पितरों के कारण और दूसरा, ऊर्ध्वगति वाले पितरों के कारण। अधोगति वाले पितरों के कारण दोषों का मुख्य कारण परिजनों द्वारा किए गए गलत आचरण की अतृप्ति, किए गए गलत आचरण की अतृप्त इच्छाएं, जायदाद के प्रति मोह और उसका गलत लोगों द्वारा उपभोग होने पर, परिवार के किसी प्रियजन को अकारण कष्ट देने पर पितर क्रुद्ध हो जाते हैं, परिवारजनों को श्राप दे देते हैं और अपनी शक्ति से नकारात्मक फल प्रदान करते हैं। ऊर्ध्व गति वाले पितरों सामान्यतः पितृदोष उत्पन्न नहीं करते, परंतु उनका किसी भी रूप में अपमान होने पर अथवा परिवार के पारंपरिक रीति रिवाजों का निर्वाह नहीं करने पर वे पितृदोष उत्पन्न कर देते हैं। इनके द्वारा उत्पन्न पितृदोष से व्यक्ति की भौतिक एवं आध्यात्मिक उन्नति बिल्कुल बाधित हो जाती है। फिर चाहे कितने भी प्रयास क्यों न किए जाएं, कितनी भी पूजा पाठ क्यों न की जाए, उनका कोई भी कार्य ये पितृदोष सफल होने नहीं देता है। पितृदोष निवारण के लिए सबसे पहले यह जानना जरूरी है कि किस किस ग्रह के कारण और किस प्रकार का पितृदोष उत्पन्न हो रहा है। जन्म पत्रिका और पितृदोष। जन्म पत्रिका में लग्न, पश्चिम, अष्टम और द्वादश भाव से पितृदोष का विचार किया जाता है। पितृदोष में ग्रहों में मुख्य रूप से सूर्य, चंद्रमा, गुरु, शनि और राहु केतु की स्थिति पर पितृदोष का विचार किया जाता है। इनमें से भी गुरु, शनि और राहु की भूमिका प्रत्येक पितृदोष में महत्वपूर्ण होती है। इनमें सूर्य से पिता या पितामह, चंद्र से माता या मातामह, मंगल से भ्राता या भागिनी और शुक्र से पत्नी का विचार किया जाता है। चलिए अब जानते हैं पितरों के नाराज होने के लक्षण क्या-क्या हैं। खाने से बाल निकलना, बदबू या दुर्गंध। कुछ लोगों की समस्या रहती है कि उनके घर से दुर्गंध आती है। पूर्वजों का स्वप्न में बार-बार आना, शुभ कार्य में अड़चन, शुभ अवसर पर कुछ अशुभ घटित होना पितरों की असंतुष्टि का संकेत है। घर से किसी एक सदस्य का कुंवारा रह जाना, मकान या प्रॉपर्टी की खरीद फरोख्त में दिक्कत आना, संतान ना होना, ये सारे उसके कारण हो सकते हैं। गौ पूजन से दूर होगा पितृदोष। जी हाँ, आपने ठीक सुना। हिंदू धर्म में गौ पूजा का खास महत्व बताया गया है। कहा जाता है कि जो व्यक्ति गाय माता की सेवा और सब प्रकार से उनका अनुगमन करता है, उस पर संतुष्ट होकर गाय माता उसे अत्यंत दुर्लभ वर प्रदान करती हैं। पुराणों के अनुसार यदि कोई भी व्यक्ति किसी वजह से तीर्थ यात्रा पर नहीं जा पा रहा है तो वो गाय की सेवा करे। गाय की सेवा से तीर्थ करने के बराबर पुण्य मिलता है। गाय की सेवा करने वाले व्यक्ति के जीवन में सुख एवं समृद्धि बनी रहती है।
अगर किसी की कुंडली में पितृदोष है या शुक्र नीच में राशि में है तो गाय की पूजा और उसकी देखभाल लाभकारी सिद्ध हो सकती है। आपने गोधूलि बेला के बारे में सुना होगा। जी हाँ, ये एक योग होता है। यह योग दरअसल गाय से संबंधित है। पुराणों की माने तो यदि किसी के विवाह के लिए उत्तम मुहूर्त नहीं मिल रहा है या फिर भविष्य में किसी के वैवाहिक जीवन में परेशानियां आने के संकेत हैं और उन्हें दूर करना चाहते हैं तो गोधूली योग में वर वधू का विवाह करने से ये सभी बाधाएं दूर हो जाती हैं। शायद यही वजह है कि ज़्यादातर विवाह इसी समय संपन्न किए जाते हैं। एक मान्यता यह भी है कि कोई व्यक्ति गाय को भोजन कराकर किसी यात्रा पर जाए तो उसकी यात्रा सफल होने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। यही नहीं, यात्रा के पहले यदि कोई गाय बछड़े को दूध पिलाती हुई नजर आ जाए तो समझ लें उस व्यक्ति की यात्रा सफल हो गई। यदि आप अपनी जन्म कुंडली में ग्रहों के बीच प्रभाव से परेशान हैं तो इसके लिए भी गाय की पूजा लाभकारी होगी। जन्म कुंडली में यदि शुक्र अपनी नीच राशि कन्या पर हो या शुक्र की दशा चल रही हो तो प्रातःकाल एक भोजन में से एक रोटी सफेद रंग की देशी गाय को एक महीने पंद्रह दिन तक लगातार खिलाने से शुक्र का नीचत्व एवं शुक्र संबंधित कुदोष अपने आप ही खत्म हो जाता है। खास करके पितृदोष में सफेद गाय को रोटी खिलाने से वह हमेशा के लिए दूर हो जाता है। तो आप सभी ने जाना कि पितृदोष क्या है, इसके लक्षण क्या हैं और हमें पूरा भरोसा है कि आप पितृदोष समझ गए होंगे और पितृदोष को दूर कैसे करना है ये भी आप समझ गए होंगे। हमारा वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और देखते रहिए SwadeshiVIP का चैनल। धन्यवाद।